मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आइए जानते हैं दीदी, महिला स्वयं सहायता समूह को कोटा यानी राशन की दुकान कैसे मिलेगी। दीदी, हम आप सबको यह बता दे रहे हैं कि सन 2020 से सीएम जी का आदेश है कि यदि उत्तर प्रदेश में किसी भी पंचायत में किसी कारणवश राशन की दुकान निरस्त पड़ी है तो सर्वप्रथम वरीयता स्वयं सहायता समूह को दिया जाएगा, ना कि गांव के किसी व्यक्ति को। अब हमारी स्वयं सहायता समूह की दीदियां बन सकती हैं कोटेदार। तो दीदी, यह भी जानना हमारे लिए आवश्यक है कि कौन कौन सा समूह राशन की दुकान के लिए आवेदन कर सकता है और आवेदन कहाँ कर सकता है। तो दीदी, समूह एक वर्ष या छः माह पुराना होना चाहिए। समूह का रजिस्ट्रेशन ब्लॉक पर फीड होना चाहिए। समूह का बचत खाता बैंक में खुला होना चाहिए। समूह को आरएफ की राशि पंद्रह हज़ार रुपया प्राप्त होना चाहिए। दीदी, यदि आपके समूह का सीआईएफ या सीसीएल नहीं प्राप्त है तो दीदी घबराने की कोई बात नहीं है। आपके समूह को आरएफ प्राप्त है तो आपका समूह राशन की दुकान के लिए आवेदन कर सकता है। कोटा समूह के नाम पर रहेगा। उसी समूह की एक पढ़ी लिखी महिला जो कक्षा दस या इंटर पास होगी, सभी सदस्य उस महिला को कोटे के लिए खड़ा करेंगे। वह महिला अपना दस्तावेज लेकर सर्वसम्मति से आवेदन करेगी। यदि आपके गांव में कोटे का चुनाव हो रहा है तो सर्वप्रथम वरीयता स्वयं सहायता समूह को ही मिलेगी, ना कि गांव के किसी व्यक्ति को। यदि एक से अधिक स्वयं सहायता समूह राशन की दुकान के लिए आवेदन करते हैं तो ऐसी दशा में शासनादेश के अनुसार सर्वप्रथम वरीयता उस समूह को दी जाएगी जिसमें क्रियाशील सदस्यों की संख्या ज़्यादा होगी। जैसे दीदी गीता समूह में चौदह सदस्य हैं और सीता समूह में पंद्रह सदस्य हैं, तो दीदी सर्वप्रथम वरीयता सीता समूह को दी जाएगी क्योंकि उसमें सदस्यों की संख्या ज़्यादा है। यदि बराबर संख्या वाले दो या तीन समूह मिलते हैं तो दीदी तब इनमें आर्थिक लाभ देखा जाएगा। जिस समूह में कार्पस की राशि ज़्यादा होगी, पांचों रजिस्टर कंप्लीट होंगे, समूह पंचसूत्रा का पालन करता होगा, समूह में सभी फंड आ चुके होंगे जैसे R F, C I F, C C L, V R F. और उसके बाद दीदी <clears throat> उस समूह में ये भी देखा जाएगा, जैसे बहुत से समूह पुराने पड़े रहते हैं, उसका जो है आर एफ भी आ जाता है, सी सी एल भी आ जाता है और समूह की बैठक नहीं होती है, समूह के सदस्य बैठक में <clears throat> नहीं आते हैं, ये भी देखा जाएगा दीदी। उसमें जैसे कि सक, कौन सा समूह सक्रिय है और कौन सा समूह निष्क्रिय है, किस समूह में कितने सक्रिय सदस्य हैं, किस समूह में कितने सक्रिय सदस्य हैं।
तो बीएमएम उपायुक्त स्वतः रोज के रोज़गार के द्वारा रजिस्टर की जाँच की की जाएगी। जाँच के अनुसार जो समूह ये ग्रेड में आएगा, उसी समूह को राशन की दुकान दी जाएगी। दीदी, इसमें किसी भी प्रकार की कोई कोई भी अधिकारी कोई चालाकी या धोखाधड़ी का काम नहीं कर सकते हैं। जिस समूह को कोटा दिया जाएगा, उस समूह के सभी सदस्यों सदस्यों का प्रशिक्षण जिला अधिकारी के द्वारा कराया जाएगा कि कैसे वो लोग कैसे समूह की महिलाएँ राशन आवंटन कर सकती हैं, राशन का वितरण कैसे करेंगी, रजिस्टर कैसे मेंटेन उनको करना है। और एक बात दीदी, हम अपनी समूह की महिलाओं को बता देना चाहते हैं कि राशन की दुकान समूह को मिल गई है तो इसमें समूह की महिलाएँ ये ना सोचे कि भाई हम तो समूह की महिलाएँ हैं, इसमें हमको कोई छूट मिलेगा। तो दीदी इसमें कोई छूट नहीं मिलेगा, जैसे बाकी कोटेदार सरकार की सभी शर्तों को पूरा करते थे, उसी प्रकार समूह की महिलाओं को भी सरकार की सभी शर्तों को पूरा करना होगा। समूह में राशन आवंटन करने के बाद जो भी लाभांश आएगा, वो समूह के सभी सदस्यों में बराबर बराबर भागीदारी रहेगी। तो हमारी दीदियाँ अच्छे से समूह चला रही हैं, वीओ चला रही हैं, क्लस्टर लेवल फाउंडेशन यानी सीएलएफ भी चला रही हैं। तो अब हमारी समूह की महिलाएँ अच्छे से को, कोटेदारी का काम आगे करेंगी और समूह से समृद्धि की तरफ़ बढ़ेंगी। जानकारी आप सभी को अच्छी लगी है तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नई खबर के साथ अगले वीडियो में। जय समूह, जय आजीविका। धन्यवाद।